Hello students, welcome to Concept Coaching Classes, class 10th, chapter 1, Chemical Reaction and Equation. आज से हम CLASS 10TH के वीडियोस स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें हम रेगुलरली वीडियोस अपलोड करेंगे और हम इसे रेगुलरली पढ़ेंगे, जिसमें मैं आपको प्रॉपर नोट्स प्रोवाइड करूंगी, प्लस चैप्टर के एंडिंग पे मैं आपको pdf नोट्स भी प्रोवाइड करूंगी। सो स्टार्ट करते हैं चैप्टर 1 Chemical Reaction Equation. सबसे पहले तो हम इस चैप्टर में हमें पढ़ना है, ये जो चैप्टर का नाम है Chemical Reaction and Equation, यानी कि जो Chemical Reactions होती हैं वो कैसे होती हैं, क्या होती हैं और ये Equations क्या होती हैं। तो सबसे पहले तो हमने नाइन्थ क्लास में यहाँ पे कुछ पढ़ रखा था, उसे रिवाइज करते हैं। सबसे पहले हमारा यहाँ पे हमने वहाँ पे देखा था फिजिकल चेंज। फिजिकल चेंज क्या होता है? If a change involves change in colour और state but no new substance is form, then it is a physical change. आपने ये चीज़ पढ़ रखी थी कि हमारे पास दो तरह के चेंज होते हैं, एक होता है फिजिकल चेंज और दूसरा होता है Chemical change. Physical change वो चेंज होता है जिसमें हमारा कलर और स्टेट तो चेंज आती है। कलर चेंज होने का मतलब है कि जैसे कि अगर आपने क्या किया, एक वुड ली और वुड को आपने बर्न किया, तो वुड को बर्न किया तो वो क्या हो गया आपका, ब्लैक हो गई या आपके कोल में कन्वर्ट हो गई। और स्टेट चेंज होने का मतलब है जैसे कि आपने आ, लिक्विड लिया, लिक्विड को फ्रीज कर दिया तो वो आइस में चेंज हो गया, तो लिक्विड आपका क्या था, सॉल लिक्विड था वो, और आइस जो हो गया वो फ्रीजिंग स्टेट में आ गया, यानी सॉलिड हो गया, तो लिक्विड से सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट हो गया। But no new substance is form, लेकिन कोई नया सब्सटेंस नहीं बने, तो ऐसे चेंजेस को हम क्या बोलते हैं, फिजिकल चेंज। जैसे कि मेल्टिंग, बॉइलिंग, कंडेंसेशन। आप वाटर को मेल्ट करते हो लिक्विड से, आप मेल्ट करते हो लिक्विड आइस से, वो सॉलिड से लिक्विड में चेंज तो हो जाता है, बट उसमें कोई भी नया सब्सटेंस नहीं बनता, तब भी वो वाटर रहता है और उस और मेल्ट होने के बाद भी वो वाटर ही रहता है। तो इस तरह के चेंज को हम बोलते हैं फिजिकल चेंज। ये सब आप पढ़ के आ रहे हो। नेक्स्ट है हमारा Chemical change. हमारी पूरी जो फर्स्ट पार्ट है या फर्स्ट चैप्टर, ये पूरा केमिस्ट्री का पार्ट है और ये केमिस्ट्री का ही आपका फर्स्ट चैप्टर है, तो इसमें आप पूरा केमिकल के बारे में ही पढ़ोगे। तो हम देखते हैं Chemical change होते क्या है। तो Chemical change physical change से किस तरह से डिफरेंट है। फिजिकल चेंज में जिस तरह से हम यहाँ पर देखेंगे कि नया सब्सटेंस फॉर्म नहीं होता, वहीं Chemical change में ये मस्ट है कि नया सब्सटेंस फॉर्म हो। तो if a change involves formation of new substance it is a Chemical change. तो अगर हमारा कोई नया सब्सटेंस फॉर्म होता है तभी हम इसको कहते हैं Chemical change. तो फिजिकल और Chemical change में जो सबसे बड़ा डिफरेंस है वो यही है कि आपका नया जो सब्सटेंस है वो इसमें बनता है। Chemical change में नया सब्सटेंस बनता है, जबकि फिजिकल चेंज में नया सब्सटेंस नहीं बनता। तो इसका एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि making of curd from milk, दूध से दही का बनना। दूध से जब दही बनता है तो उस समय क्या होता है, दही एक नया सब्सटेंस होता है, आप वापस से उस दही से दूध नहीं बना सकते हो, तो इसे हम कहते हैं Chemical change. ओके, नेक्स्ट टॉपिक आता है हमारा, क्योंकि हमारे चैप्टर का नाम ही है Chemical Reaction, तो हम पढ़ते हैं Chemical Reaction के बारे में। Chemical Reaction एक्चुअली होती क्या है। तो Chemical Reaction की डेफिनेशन देखिए। A chemical reaction involves a chemical change in which substance react to form new substance with entirely new properties. यानी Chemical Reaction क्या होती है? Chemical Reaction में Chemical change होता है जिसमें जो सब्सटेंस रिएक्ट करते हैं, यानी दो सब्सटेंस आपस में रिएक्ट करते हैं और एक नया सब्सटेंस बनाते हैं, दो या दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं, और एक नया सब्सटेंस बनाते हैं जिसकी प्रॉपर्टीज़ पहले वाले से बिल्कुल अलग होती है। तो Chemical Reaction क्या होती है? Chemical Reaction वो रिएक्शन होती हैं जिनमें Chemical change होता है और उस Chemical change में क्या होता है, आपके पुराने सब्सटेंस जो होते हैं वो नए सब्सटेंस में कन्वर्ट हो जाते हैं और ये जो नया सब्सटेंस होता है उसकी प्रॉपर्टीज़ पहले वाले से बिल्कुल अलग होती है। जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे एग्जांपल दिया था making of curd from milk, तो हमने क्या किया, यहाँ पर एक Chemical change हुआ और Chemical change में हमारा सब्सटेंस क्या था, हमारे पास मिल्क, और मिल्क के साथ हम ले लेते हैं लेमन। तो मिल्क और लेमन ये दोनों आपस में रिएक्ट करते हैं और आपका कर्ड बना देते हैं। अब कर्ड की जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो मिल्क से बहुत अलग है। कर्ड आपका खट्टा होगा तो कर्ड जो है वो मिल्क से अलग प्रॉपर्टी शो करता है। तो ऐसी रिएक्शन क्या कहलाती है आपकी Chemical Reaction. अब Chemical Reaction में जो सब्सटेंसेस होते हैं जिनको हम लेते हैं, जो हम अपनी तरफ से लगाते हैं, जो रिएक्ट करते हैं, जो पार्ट करते हैं रिएक्शन में, वो कहलाते हैं रिएक्टेंट। जैसे कि हमारा इस केस में मिल्क और लेमन जो था वो आपका रिएक्टेंट कहलाएगा। वहीं जो सब्सटेंस फॉर्म्ड होता है, यानी जो सब्सटेंस हमें बनने के बाद मिलता है, वो क्या कहलाता है, वो आपका प्रोडक्ट कहलाता है। नाम से समझ में आ रहा है, वो क्या कहलाता है, प्रोडक्ट। यानी कि कर्ड आपका क्या कहलाएगा, प्रोडक्ट। तो जो आपने रॉ मटेरियल ले रखे थे मिल्क एंड लेमन, वो आपके रिएक्टेंट कहलाएँगे, जबकि जो आपको प्रोडक्ट मिलके तैयार हुआ है वो आपका प्रोडक्ट कहलाएगा। ओके, क्लियर है? तो नेक्स्ट देखते हैं, ये Chemical Reaction में ऐसा होता क्या है जिस वजह से हमारे रिएक्टेंट और प्रोडक्ट बनते हैं। तो Chemical Reaction में हमने क्योंकि नाइन्थ क्लास में पढ़ रखा था, वहाँ पे एटॉमिक बॉन्ड्स वगैरह के बारे में थोड़ा बहुत हमने देखा था कि एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स जो होते हैं उनमें एक बॉन्ड होता है, वो आपस में शेयरिंग करते हैं या एक दूसरे के साथ इलेक्ट्रॉन्स को गेन या शेयर करके, गेन करें या लूज करके आपस में एक बॉन्ड बनाते हैं, आपस में एक शेयरिंग करते हैं और कंपाउंड बनाते हैं। तो ड्यूरिंग अ Chemical Reaction क्या होता है कि यही जो बॉन्ड्स होते हैं एटम्स के बीच के, ये रिएक्ट करते हैं और ब्रेक हो जाते हैं और नए मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो during a chemical reaction there is a breaking of bond between atom of the reacting molecule to give product. तो जो भी रिएक्टिंग मॉलिक्यूल, जैसे मिल्क था, तो मिल्क के जो भी कंपाउंड्स थे, मिल्क के एटम्स थे, उनके बीच का बॉन्ड जो था वो ब्रेक हो गया, टूट गया और देन वो नया सब्सटेंस यानी कर्ड में कन्वर्ट हो गया। ओके, क्लियर हो रहा है आपको? तो चलते हैं फिर नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट टॉपिक है Chemical Reaction. ठीक है, हमने पढ़ लिया कि Chemical Reactions क्या होती हैं, कि जब भी कोई Chemical change होता है तो हम कहते हैं कि Chemical Reaction हो रही है। ओके, नया सब्सटेंस बन गया, हमने कहा Chemical Reaction हो रही है। लेकिन अब Chemical Reaction तो ऐसी रिएक्शन होती है जो कि बनने के बाद ही आपको पता चलेगा कुछ बन रहा है। तो हमें कैसे पता चलेगा कि Chemical Reaction हुई है या नहीं हुई है? उसके लिए कुछ ऑब्जर्वेशंस होने चाहिए। तो आपसे कुछ क्वेश्चंस भी इस टाइप से पूछे जाते हैं कि आप लिस्ट द ऑब्जर्वेशन या list any two observation that can help me या that can help us to observe that Chemical Reaction is possible और नॉट, या Chemical Reaction is observable और नॉट। तो Chemical Reaction can be observe with the help of any of the following observation. जरूरी नहीं कि ये सारी ऑब्जर्वेशंस हों, लेकिन जब आपकी Chemical Reaction होगी तो इनमें से एक या एक से ज़्यादा ऑब्जर्वेशन आपको ज़रूर देखने को मिलेंगी। तो जब भी Chemical Reactions होगी, मे बी हो सकता है कि इवोल्यूशन ऑफ गैस हो, यानी गैस उसमें से निकले, यानी जब आप दो टेस्ट ट्यूब्स में आपस में एक रिएक्शन करोगे, एक टेस्ट ट्यूब में से दूसरे टेस्ट ट्यूब में आप कोई चीज़ें डालोगे या किसी और केमिकल को आप उस टेस्ट ट्यूब में डालते हो, तो इवोल्यूशन ऑफ गैस होता है, यानी गैस निकलती है। नेक्स्ट, अगर गैस नहीं भी निकलती है तो और क्या चेंजेस हो सकते हैं, या गैस निकलने के साथ और क्या चेंजेस हो सकते हैं। Change in temperature, temperature change हो सकता है। मे बी हो सकता है कि आपका वो टेम्परेचर ज़्यादा हो जाए या कोई ऐसी चीज़ आपने मिला दी जिससे टेम्परेचर कम भी हो सकता है। जैसे कि आपने बॉयल किया तो बॉयल में आपका टेम्परेचर ज़्यादा हो गया। वहीं क्या होता है कि जैसे आपको पता है कि जब हम लाइम लेते हैं, क्विक लाइम लेते हैं, क्विक लाइम यानी चूना लेते हैं, और चूने में हम जब वाटर मिलाते हैं तो उसमें बहुत तेज़ी से बबल्स निकलते हैं। वो बबल्स और कुछ नहीं होते, वो एक carbon di gas, carbon dioxide gas ही होती है। तो इस तरह से हमने क्या किया कि हमने लिया क्विक लाइम लिया यानी चूना लिया और हमने उसमें वाटर मिलाया। तो क्विक लाइम में जब हम वाटर मिलाते हैं, यानी हमने यहाँ पे क्या किया, क्विक लाइम लिया और उसमें हमने क्या किया, वाटर मिलाया, तो ये भी तो एक तरह की Chemical Reaction हुई। तो इसमें हमें क्या होता है, इवोल्यूशन ऑफ गैस होती है, यानी गैस निकलती है, आपने उसको देख रखा है, बबल्स निकलते हैं और टेम्परेचर भी आप देखते हो चेंज हो जाता है, यानी बहुत गर्म हो जाता है। उसमें आप अगर उसमें थोड़ी दूर से ही हाथ लगाते हो तब भी आपको बहुत बर्निंग जैसा फील होता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि टेम्परेचर भी चेंज होता है। फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट, प्रेसिपिटेट का मतलब क्या होता है? प्रेसिपिटेट का मतलब कोई भी चीज़ जो जो बॉटम पे जाके बैठ जाए, कुछ पाउडर्स बनी, आपने रिएक्ट किया, दो आपने केमिकल्स थे, दोनों लिक्विड थे, आपने दोनों को रिएक्ट कराया और आपने देखा कि टेस्ट ट्यूब में, यानी एक टेस्ट ट्यूब आपने ली और दूसरी टेस्ट ट्यूब ली, एक टेस्ट ट्यूब में आपने कोई केमिकल ले रखा है, दूसरी टेस्ट ट्यूब में आपने कोई केमिकल ले रखा है, एक टेस्ट ट्यूब से आपने जैसे ही दूसरी टेस्ट ट्यूब में वो केमिकल डाला तो आपने देखा कि नीचे कुछ बॉटम में पाउडर टाइप का बैठ जाता है, ये पाउडर ही आपका प्रेसिपिटेट कहलाता है। तो कई रिएक्शन में आपके प्रेसिपिटेट भी बनते हैं।
आपने देखा है कि जब हम दो टेस्ट ट्यूब्स लेते हैं और एक केमिकल को दूसरे में मिलाते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि उसका कलर चेंज हो जाता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं चेंज इन कलर। और चेंज ऑफ स्टेट तो आपको पता ही है, solid to liquid, liquid to gas, आपके स्टेट्स चेंज होती रहती हैं। तो इस तरह से ये फाइव कुछ ऑब्जर्वेशंस हैं जो आपको देखने को मिलती हैं। तो इन पे जो क्वेश्चंस बनते हैं एग्जाम में क्वेश्चंस बन जाते हैं, एक तरह से कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन बनता है, आपसे ये पूछ लेता है कि list any two three four observations that tell us that tell us that observation can take place और नॉट, ओके, या chemical reaction take place और नॉट, ओके। तो ये टॉपिक क्लियर हो गया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आगे अब आते हैं, हमारा हमारा चैप्टर का नाम ही था chemical reaction and chemical equation. तो Chemical Reaction के बारे में तो हमने पढ़ लिया, अब देखते हैं Chemical Equation क्या होती है। इक्वेशन जैसे कि हमने मैथ्स में पढ़ी रखा है, इक्वेशन का मतलब ये जो रिएक्शंस हो रही हैं इनको अभी तो हम लोग वर्ड में देख रहे थे, वर्डिंग्स में देख रहे थे, यानी जब हम क्विक लाइम को प्लस वाटर मिक्स करते हैं तो हम देखते हैं कि स्लेक लाइम बन जाता है। तो ये तो क्या हो गया, ये एक आपकी वर्ड इक्वेशन हो गई। क्विक लाइम में हमने वाटर प्लस किया और स्लेक लाइम बन गया, यानी ये क्या हो गई एक, ये आपकी वर्ड इक्वेशन हो गई। अब अगर इसी को हम क्या करें, इसी को अगर हम इक्वेशन के फॉर्म में लिखें, इक्वेशन के फॉर्म में लिखने का मतलब इन दोनों को ऐसा प्लस करके एरो बनाया, यानी कि हमने क्या किया, क्विक लाइम लिया और क्विक लाइम को हमने प्लस किया वाटर से और एरो बना के स्लेक लाइम बना दिया, तो इसे हम कहते हैं Chemical Equation. तो एक बार देख लेते हैं Chemical Equation की डेफिनेशन क्या है, देन फिर हम आगे कंटिन्यू करते हैं। Symbolic representation of a chemical reaction, यानी जो भी हमने Chemical Reactions पढ़ा उसका सिंबलिक रिप्रेजेंटेशन, सिंबल्स के थ्रू हम उसको रिप्रेजेंट अगर करें तो वो हमारा क्या कहलाएगा, वो हमारा कहलाता है Chemical Equation. सिंबल्स के थ्रू का मतलब क्या हो गया कि जैसे कि आपका ये क्विक लाइम है तो क्विक लाइम को हम लोग डिनोट करते हैं सी ए ओ से, प्लस वाटर होता है हमारा एच टू ओ, और देन हमारा यहाँ पे क्या बनता है, ये बन के तैयार हो गया स्लेक लाइम, जिसका फॉर्मूला होता है सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। ठीक है, तो ये हमारी क्या हो गई, ये सिंबल्स हैं। क्विक लाइम का सिंबल हो गया, वाटर का सिंबल हो गया, स्लेक लाइम का सिंबल हो गया। तो हम सिंबल के फॉर्म में जब किसी चीज़ को लिखते हैं तो ये हमारी Chemical Equation कहलाती है। यानी Chemical Reaction को जब हम सिंबलाइज कर देते हैं तो वो Chemical Equation कहलाती है। चलिए अभी हम इसके बारे में और अच्छे से पढ़ेंगे, अभी आगे हमें पूरी रिएक्शंस बनानी है, अभी तो मैंने आपको बता दिया, तो अभी आगे जब इसको कंटिन्यू करेंगे तो आप इससे फैमिलियर हो जाओगे। अभी देखते हैं फिलहाल कि इनके फीचर्स क्या-क्या हैं, यानी Chemical Reactions के फीचर क्या-क्या हैं।
तो Chemical Reactions आप देखते हो कि फीचर्स क्या क्या हैं। सबसे पहले इसमें क्या बोल रहा है कि the reactants are written on the left hand side with a plus sign between them. यानी जो रिएक्टेंट, जो रॉ मटेरियल आप लोगे वो किधर साइड लिखना है आपको, वो आपको लेफ्ट हैंड साइड में लिखना है, यानी इस साइड में लिखना है। यानी अगर आपने क्विक लाइम और वाटर लिया तो आप उसको किस साइड में लिखोगे, वो आपका रॉ मटेरियल था उसको लेफ्ट हैंड साइड में लिखोगे। The products are written on the right hand side, और जो प्रोडक्ट आपको मिलता है वो आप कहाँ लिखोगे, राइट हैंड साइड। एक से ज्यादा है तो उनमें प्लस लगा के, जैसे कि अभी हमने यहाँ पे किया था ना, क्विक लाइम है, क्विक लाइम हमारा क्या है, हमारा रॉ मटेरियल है और वाटर भी, तो इन दोनों को हमने क्या किया, लेफ्ट हैंड साइड में प्लस का साइन लगा के लिखा। इधर प्रोडक्ट में हमें एक ही प्रोडक्ट मिल रहा था, एक से ज्यादा मिलता तो हम प्लस लगा के इसे राइट हैंड साइड में लिखते हैं। और इन दोनों के बीच में हमें क्या लगाना है, एरो। दोनों के बीच में हमें क्या लगाना है, एरो। और एरो का हेड जो होगा वो किस साइड होना चाहिए, प्रोडक्ट के साइड होना चाहिए, जो कि दिखाएगा हमें कि डायरेक्शन हमारी किस साइड है, यानी रिएक्शन किस साइड हो रही है, इधर से इधर हो रही है या इधर से इस साइड हो रही है। तो an arrow separates the reactant from the product. तो रिएक्टेंट को प्रोडक्ट से सेपरेट क्या करता है, एक एरो सेपरेट करता है, और एरो का हेड जो होता है वो पॉइंट करता है टुवर्ड द प्रोडक्ट। तो एरो का हेड हमेशा क्या होगा, प्रोडक्ट की ओर पॉइंट करेगा और इंडिकेट करेगा कि जो आपके रिएक्शन हो रही है वो किस डायरेक्शन में हो रही है। ठीक है, तो अब आगे बढ़ते हैं। Next feature, to make a chemical reaction और इक्वेशन मोर इंफॉर्मेटिव। अगर हमें अपनी Chemical Equations को और इंफॉर्मेटिव बनाना है, यानी हम Chemical Equation को देखते ही सब कुछ समझ जाएँ कि इसमें क्या हुआ होगा, कैसे हुआ होगा। जैसे फॉर एग्जांपल आप किसी रेसिपी को जब बनाते हो तो रेसिपी में अगर आपको ये भी बता दिया जाए कि उसको कितने टेम्परेचर पे रखना है, कितनी देर के लिए रखना है, कितना अमाउंट ऑफ आपको आ, कितने पिंच या कितने टेबल स्पून आपको चीज़ों को, इंग्रेडिएंट्स को ऐड करना है, तो आपके लिए वो इजी हो जाता है। वैसे ही अगर हम क्या करें, अगर हम Chemical Equations के ऊपर ही सारी चीज़ें लिख दें कि हम हमारा कितने टेम्परेचर पे हम उसको कर रहे हैं उस Equations को, या उस रिएक्शन को हम कितने टेम्परेचर पे कर रहे हैं, कितने प्रेशर पे कर रहे हैं, किस एटमॉस्फेयर में कर रहे हैं, अगर ये सारी चीज़ें हम उसी में इंक्लूड कर दें तो हमारी इक्वेशन जो होती है वो मोर इंफॉर्मेटिव हो जाती है, यानी ज़्यादा इंफॉर्मेशन हमें एक रिएक्शन से बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल जाती है। तो अगर हमें किसी Chemical Equation को मोर इंफॉर्मेटिव करना है तो हम रिएक्शन कंडीशंस को उसमें लिख सकते हैं, जैसे टेम्परेचर, प्रेशर, कैटलिस्ट, इन सारी चीज़ों को हम उसमें इंक्लूड कर सकते हो। कहाँ इंक्लूड करेंगे, रिटन ऑन द एरो, ये जो एरो है इस एरो के ऊपर इंडिकेट करेंगे। ठीक है, तो इस एरो के ऊपर हम लोग इंडिकेट कर देंगे और ये एरो क्या होता है, separating the reactant and product.
जैसे फॉर एग्जांपल देखिए, मैंने यहाँ पे लगा रखा है ए है, ए आपका रिएक्टेंट हो गया और बी प्रोडक्ट हो गया। तो जब ए से बी बन रहा है तो हमने यहाँ पे लगा दिया फॉर एग्जांपल 20 डिग्री सेल्सियस पे बन रहा था, वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर था और कोई ना कोई एक कैटलिस्ट था। हाँ, अब आते हैं कैटलिस्ट। कैटलिस्ट क्या होता है? कैटलिस्ट एक ऐसी चीज़ होती है जो कि आपकी किसी भी रिएक्शन की स्पीड को स्लो या फास्ट कर देती है, यानी रिएक्शन की स्पीड को चेंज कर देती है। जैसे कि आपको पता है कि जब भी हम कोई चीज़ बनाते हैं या हमने देखा है कि किसी चीज़ को अगर हमें बेक करना होता है तो हम उसमें बेकिंग सोडा डाल देते हैं। बेकिंग सोडा डालने से क्या होता है कि वो चीज़ जो होती है वो जल्दी से रिएक्ट कर जाती है। या आपने कई बार देखा होगा कि कहा जाता है, आपने सुना होगा कि सब्जियों को पकाने के लिए उसमें नमक डाल दिया जाए तो वो क्या होती हैं, जल्दी पक जाती हैं। यानी अगर सब्जी पकाना भी क्या हुआ, एक तरह की Chemical Reaction हो गई, Chemical Reaction हुई ना, ये Chemical change होता है। आपने सब्जियां ली, वो सब्जियां अलग कैटेगरी की थी, यानी वो सब्जियों की अलग प्रॉपर्टी थी, बट जब आपने उसको बना दिया, यानी उसमें कई सारे इंग्रेडिएंट को मिक्स किया, कई सारे रिएक्टेंट को मिक्स किया, तो आपको प्रोडक्ट के रूप में एक नई, आ, नई प्रॉपर्टी की जो वेजिटेबल है, नई प्रॉपर्टी की आपको डिश मिलके तैयार होती है। तो इस तरह से आप देखते हो कि उसमें जब आप नमक को डाल देते हो या सॉल्ट को जब मिक्स करते हो तो क्या होता है कि वो रिएक्शन और फास्टली हो जाती है और तेज़ी से वो आ, उसकी स्पीड जो है वो बढ़ जाती है। ऐसी ही जो आइसक्रीम्स होती हैं तो आइसक्रीम्स में यही आपका सॉल्ट जो है वहाँ पर आइस के ऊपर ये अपोजिट वर्क करता है, वहाँ पर वो उसके मेल्ट होने की स्पीड को स्लो कर देता है। यानी आइस के ऊपर जब हम सॉल्ट डाल देते हैं तो वो उसकी स्पीड को स्लो कर देता है। तो यहाँ पर हमारा सॉल्ट जो है वो कैटलिस्ट की तरह वर्क कर रहा है, लेकिन ये कैटलिस्ट भी दो टाइप से वर्क कर रहा है, यानी स्पीड को आइस में स्पीड को कम कर दे रहा है, यानी निगेटिव कैटलिस्ट के रूप में वर्क कर रहा है, और वहीं पर आपका ये आ, सब्जियों में ये पॉजिटिव कैटलिस्ट की तरह वर्क कर रहा है। तो कैटलिस्ट को भी अगर आप यहाँ पे मेंशन कर दोगे तो आपकी Chemical Reaction जो है वो और भी ज़्यादा इंफॉर्मेटिव हो जाएगी। नेक्स्ट आपके फीचर क्या है, evolution of gas is indicated by an upward arrow. हमने कहा ना अभी कि कई बार रिएक्शंस ऐसी होती हैं जिनमें गैस निकलती है। जैसे फिर से वही एग्जांपल लेते हैं क्विक लाइम प्लस वाटर का। तो क्विक लाइम प्लस वाटर का हमने एग्जांपल लिया तो हमारा क्या होता है कि एक गैस निकलती है, गैस इंक्लूड होती है। ये जो गैस होती है वो क्या होती है, ये गैस आपकी हाइड्रोजन गैस है। अगर या मैं एग्जांपल में यहाँ पे लिया हाइड्रोजन गैस, तो हमने यहाँ पे क्या कहा कि जो भी गैस निकलेगी उसके ऊपर एक एरो बना देते हैं, यानी एक अपवर्ड डायरेक्शन में एरो बना देते हैं। तो ये जो अपवर्ड डायरेक्शन में एरो बनाते हैं ये इंक्लूड करता है, ये हमें बताता है कि ये जो सब्सटेंस है वो क्या है, गैस। यानी ये भी एक इंफॉर्मेशन हो गई, यानी हमने जैसे ही इस पे एरो लगा दिया तो इससे हम समझ सकते हैं कि ये क्या मिल रही है हमें, गैस है। वहीं अगर ये एरो हमारा डाउनवर्ड डायरेक्शन में हो जाता है तो हम कहते हैं ये क्या है, प्रिसिपिटेट। एक वो एक आपका पाउडरी सब्सटेंस जो कि बॉटम पे जाके इकट्ठा हो गया है। तो इस एक एरो से हमें इसमें इंफॉर्मेशन मिल गई, तो ये इंफॉर्मेटिव होते हैं। ओके, तो अभी तक हमने क्या देखा कि फिजिकल और Chemical changes क्या होते हैं, Chemical Reactions क्या होती हैं, Chemical Reactions हम कैसे पता करेंगे Chemical रिएक्शन हुई है कि नहीं हुई है। उनके लिए हमने पांच चीज़ें देखी कि अगर हमारा चेंज इन कलर होगा, चेंज इन स्टेट होगा, चेंज इन टेम्परेचर होगा, आपका प्रेसिपिटेट फॉर्म होगा, या आपका जो प्रेसिपिटेट फॉर्म होगा या इवोल्यूशन ऑफ गैस होगी, तो हम कहेंगे कि हाँ Chemical रिएक्शन हमारी प्लेस हुई है। उसके बाद हमने देखा कि Chemical Equations क्या होती हैं। Chemical Equations आपकी Chemical रिएक्शन को जब हम सिंबल के फॉर्म में लिख देते हैं तो वो Chemical इक्वेशन कहलाती है। Chemical इक्वेशन लिखने का हमने तरीका देखा कि उसके लिए हमें रिएक्टेंट को लेफ्ट हैंड साइड में लिखना होता है और प्रोडक्ट्स को राइट हैंड साइड में लिखना होता है, और दोनों के बीच में एक एरो लगा देते हैं और एरो का हेड हम हमेशा प्रोडक्ट की ओर एरो करते हैं, जो हमें बताता है कि डायरेक्शन ऑफ मोशन या डायरेक्शन ऑफ आपकी रिएक्शन किस साइड है। ओके, तो इस तरह से हमने ये चीज़ देखी। हमने देखी कि इंफॉर्मेशन हमारी किस तरह से हम अपनी रिएक्शन को और ज़्यादा इंफॉर्मेटिव बना सकते हैं, तो उसके लिए भी हमने देखा कि हम उसमें ऐसी चीज़ों को और इंक्लूड कर दे तो हमारी रिएक्शन जो है वो और ज़्यादा इंफॉर्मेटिव हो जाएगी। तो ये तो था हमारा Chemical इक्वेशन लिखने का तरीका। अब आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है स्केलेटल Chemical इक्वेशन। आपको देखने को मिलेगा आपकी बुक में, आपकी एनसीईआरटी बुक में लिखा हुआ है स्केलेटल Chemical इक्वेशन। तो हमें लगता है स्केलेटल क्या है। स्केलेटल यानी वही इस ढांचा, यानी आपने तो आपको पता है बायो में आपने पढ़ रखा है स्केलेटन, स्केलेटन होता है ना, स्केलेटन यानी ढांचा। तो Chemical इक्वेशन का एक स्केलेटल यानी अभी आपने क्या करा, बस जो भी चीजें आपको मिली, हाइड्रोजन मिला, क्लोरीन मिला, आपने उसके सिंबल को बस नोट कर दिया। आपने उन्हें ये नहीं चेक किया कि किस साइड कितने एलिमेंट है, यानी हाइड्रोजन दोनों साइड बैलेंस है या नहीं, क्लोरीन दोनों साइड बैलेंस है या नहीं, बस आपने क्या किया, उठा के उनको लिख दिया। तो उनके बस सिंबल्स को अगर आपने एक जगह पर लिख दिया तो वो आपका एक तरह से एक ढांचा तैयार हो जाता है। देन उसकी वर्किंग बाद में होती है। तो उस ऐसी इक्वेशंस जो कि सिंपली रिप्रेजेंट होती है सिंबल्स और फॉर्मूलाज के through of reactant and product taking part in the reaction is known as skeletal chemical equation. जैसे कि for the burning of magnesium in the air, magnesium को एयर में बर्न करना, मैग्नीशियम का सिंबल आपको पता है, मैग्नीशियम का सिंबल होता है एमजी एंड एयर का सिंबल हो गया ऑक्सीजन। जब भी सिर्फ एयर की बात की जाए तो हम लोग ऑक्सीजन को लेते हैं। ओके, जब भी आपको केमिस्ट्री में यहाँ पर अब देखोगे आप कहीं भी एयर की बात की जाएगी तो एयर में हम नाइट्रोजन या अदर गैसेस को नहीं लेंगे, ओनली हम एयर के लिए किस किसी को लेंगे, ऑक्सीजन को लेंगे। तो कहा गया कि हमने मैग्नीशियम को बर्न किया एयर में, तो मैग्नीशियम को बर्न किया एयर में यानी मैग्नीशियम लिख लिया हमने प्लस उसमें एयर मिक्स कर दी, तो मैग्नीशियम प्लस एयर, ठीक है। और इसे हमने क्या किया, गर्म किया। तो गर्म करने के लिए हम ये सिंबल बना सकते हैं, हीट का सिंबल। और हमने देखा कि हमारा क्या बनकर तैयार होता है, मैग्नीशियम मैग्नीज ऑक्साइड की या मैग्नीशियम ऑक्साइड की, सॉरी मैग्नीशियम ऑक्साइड की एक लेयर तैयार हो जाती है, मैग्नीशियम ऑक्साइड मिलता है हमें। अब ये जो इक्वेशन है ये आपकी स्केलेटल इक्वेशन कहलाएगी। यहाँ पर आप देख रहे हो यहाँ पे दो ऑक्सीजन है जबकि यहाँ पे एक ऑक्सीजन है, तो ये बैलेंस नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ एक स्केलेटल Chemical Equation है। आपको अभी यहाँ पे आगे ये भी पढ़ना है कि स्केलेटल Chemical Equation से काम नहीं चलता है, इक्वेशन को बैलेंस करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप ऐसे एग्जाम में लिख के आओगे तो आपको बिल्कुल मार्क्स नहीं मिलेंगे, क्योंकि हमारी केमिस्ट्री ये कहती है, हमें ये बताती है जो अभी हम आगे इंक्लूड करने जा रहे हैं, कंजर्वेशन ऑफ मास के लॉ पर बेस्ड होती है। यानी कि हमारा कोई भी एलिमेंट जो है वो केमिस्ट्री क्या किसी भी चीज़ में आप देखोगे ये लॉ है आपका, चाहे आप फिजिक्स में जाओगे, आप साइंस में किसी भी जगह पर जाओगे, आपको ये लॉ जो है, लॉ तो लॉ होता है जो कि हर जगह अप्लाई होता है। तो law of conservation of mass क्या कहता है हमसे? Law of conservation of mass कहता है कि कोई भी चीज़ जो होती है वो उसके उसका मास हमेशा कन्वर्ज होता है, यानी कि मास जो है वो कंजर्व रहता है। Mass can neither be created not destroyed, it can only transfer from one form to another form. यानी कि the total mass of the element present in the product of a chemical reaction is equal to the total mass of the element present in the reactant. यानी जो आपका प्रोडक्ट में मास है वो आपका इक्वल होना चाहिए रिएक्टेंट के मास के। यानी यहाँ पर एक एमजी है तो यहाँ पर भी एक एमजी है, बट यहाँ दो ओ है तो यहाँ पर भी दो ओ होना कंपलसरी है। यही हमें कहता है कंजर्वेशन मास। तो अगर आपसे क्वेश्चन आता है कि हमारा इक्वेशन को बैलेंस करना किस चीज पर बेस है, किस लॉ पर बेस है, तो balancing of chemical equation is based on this law. इसी लॉ पे, law of conservation of mass पे ही बेस्ड है हमारी Chemical Equation को बैलेंस करना। तो Chemical Equation को बैलेंस करना बहुत ज़रूरी है, स्केलेटल Chemical Equation से काम नहीं चलेगा, हमें इसे बैलेंस करना ज़रूरी है। और इस चैप्टर से ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, एक क्वेश्चन आपका Chemical Equation बैलेंस करने के लिए ज़रूर पूछा जाता है। तो हम Chemical Equation कैसे बैलेंस की जाए उसको अब पढ़ेंगे। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे कि Chemical Equation को किस तरह से बैलेंस किया जाए। और Chemical Equation को बैलेंस करने के लिए मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा लॉन्ग मेथड आपको पूरा अच्छे से एक्सप्लेन करके बताऊंगी। अगर आप उसको अच्छे से पढ़ लोगे देन उसके बाद आप उस पर प्रिपेयर हो जाओगे, तो फिर आप आराम से उसको शॉर्टकट मेथड से ईजिली सॉल्व कर सकते हो। पहले हम इसको अच्छे से स्टार्ट करेंगे। तो चलिए हम देखते हैं Balancing of Chemical Equation. चलिए देखते हैं balancing of a Chemical Equation. चलिए थोड़ा सा थ्योरी देख लेते हैं। The process of equating the number of atoms, यानी क्या कहती है, process of equating number of atom, number of atom यानी कि on both side of a chemical equation. Chemical equation में दोनों साइड यानी रिएक्टेंट और प्रोडक्ट दोनों के एटम्स को नंबर ऑफ एटम्स को इक्वेट करने की प्रोसेस ही क्या कहलाती है, balancing of a chemical equation. इसके फीचर्स देखते हैं क्या है। While balancing a chemical equation, formula of reactant and product should not be change. जब भी हम Chemical Equation को बैलेंस करेंगे तो ऐसा नहीं है कि हम फॉर्मूला ही चेंज कर दें, चाहे आपका रिएक्टेंट हो चाहे वो प्रोडक्ट हो, उसका फॉर्मूला चेंज नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि आपने क्या किया, कार्बन डाइऑक्साइड ले रखा था और आपको क्या करना है, ऑक्सीजन बैलेंस करना है, तो आपने उसमें से क्या किया कि ऑक्सीजन बैलेंस करना है तो आपने ओ को ही हटा दिया और कार्बन मोनोऑक्साइड बना दिया। ऐसा नहीं करना है। यानी ऐसा नहीं है कि आपको क्या करना है, कार्बन डाइऑक्साइड था और आपको क्या करना है, ऑक्सीजन बैलेंस करना है, ऑक्सीजन बैलेंस नहीं है तो आपने इसको चेंज करके क्या कर दिया, ओ ही हटा दिया, कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया। तो ये दो अलग अलग फॉर्मूले हैं, कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड, ये दोनों अलग अलग फॉर्मूले हैं। तो आपको इससे आ, किसी भी चीज़ के फॉर्मूले को चेंज नहीं करना है। वो यहाँ पे कह रहा है कि वाइल बैलेंसिंग अ Chemical Equation हमें फॉर्मूलेज के साथ कोई भी छेड़छाड़ नहीं करनी है। नेक्स्ट देखते हैं, the first step in balancing a chemical equation is to write the number of atom of each element present on LHS and RHS। तो सबसे फर्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है, जो भी Chemical Equation आपको दी हुई है उनमें कितने नंबर ऑफ एटम्स हैं उनको एलएचएस में और आरएचएस में देखकर इंक्लूड करना है। जैसे कि यहाँ पर ही आपको एग्जाम्पल के फॉर्म में बता रही हूँ, यहाँ पर आपके बैलेंस करना है इस इक्वेशन को, F E plus H two O लिखा हुआ है, इधर एफ ई क्या हो गया, आयरन, आयरन प्लस वाटर, और यहाँ पर आपका आयरन ऑक्साइड बन के तैयार हुआ है और हाइड्रोजन। ये इक्वेशन आपको दी रहेगी एग्जाम में, आपको इसे बैलेंस करना होगा, और अगर नहीं दी रहेगी तो हमें इसे बनाना भी होगा। वो कैसे बनाएँगे वो हम आगे देखेंगे। अभी फिलहाल आपको ये इक्वेशन दी हुई है और आपको इसे सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, बैलेंस करना है। तो बैलेंस करने के लिए हमें क्या करना है, हमने कहा first step in balancing a chemical equation is to write the number of atoms. Number of atoms जो भी हैं, एलएचएस में जितने नंबर ऑफ एटम है और आरएचएस में जितने नंबर ऑफ एटम्स है उनको हमें लिख लेना है। ठीक है, तो हमने क्या किया यहाँ पे एलिमेंट हमने देखा यहाँ पे कि आयरन है, हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है, तो हमने लिखा आयरन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन लिख लिया। और आयरन के कितने एलिमेंट्स हैं, कितने एटम्स हैं यहाँ पर, ओनली वन एटम, तो हमने एलएचएस में लिखा वन। आरएचएस में कितने हैं आयरन, थ्री, तो हमने लिखा यहाँ पर थ्री। फिर आ गया हाइड्रोजन, हाइड्रोजन हमारा एलएचएस में कितना है, टू, तो हमने लिखा टू। और हमारा इधर हाइड्रोजन कितना है, टू, तो हमने इधर लिख दिया टू। इधर ऑक्सीजन आपका है वन, तो हमने लिखा वन, एंड इधर ऑक्सीजन फोर है तो यहाँ पर डाल दिया फोर। अब देखिए और क्या बोल रहा है, always start balancing with the compound that contain maximum number of atom. अब हमने ये तो कर लिया, अब हमें इसको बैलेंस करना है, क्योंकि देखिए बैलेंस करना जरूरी है। इधर आपका आयरन जो है वन है, जबकि इधर आयरन कितना है थ्री, हाइड्रोजन तो बैलेंस दिख रहा है बट ना ऑक्सीजन बैलेंस है और ना ही आयरन बैलेंस है, तो हमें इसे बैलेंस करना जरूरी है, क्योंकि हमने क्या देखा, हमने देखा है law of conservation of mass कहता है कि number of atom in L H S is equals to number of atom in R H S. Reactant और प्रोडक्ट दोनों के नंबर ऑफ एटम इक्वल होने चाहिए, पर यहाँ पर इक्वल नहीं है, इसका मतलब हमें इक्वल करना है। ठीक है, कई बार आपसे ऐसे भी कॉन्सेप्ट में कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि ये बैलेंस है या नहीं, तो पता चला कि आपका बैलेंस नहीं है, फिर भी बैलेंस पहले से दिया हुआ है फिर भी आप उसे बैलेंस कर रहे हो, तो आपको पता होना चाहिए कि कैसे हम पता करेंगे कि कोई चीज़ बैलेंस है या नहीं। अब जैसे हाइड्रोजन यहाँ पे बैलेंस है तो हाइड्रोजन को अभी हमें बैलेंस करने की जरूरत नहीं है। हाँ, बाई चांस कि बाद में कुछ चेंजेस आते हैं तो हम उसे बैलेंस कर लेंगे। तो अब देखते हैं अब आगे हमें इसे कैसे कंटिन्यू करना है। Always start balancing with the compound. क्या देखना है हमें कि हमें स्टार्ट करते समय कि हमें किसे बैलेंस करना है, हम किस चीज़ को उठाएं, नहीं तो बहुत लंबा हो जाता है। तो सबसे पहले हमें देखना है कि जिसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम हो, ऐसे कंपाउंड को उठाइए जिसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम हो। इसमें एक है, ये है, यहाँ देखते हैं सबसे मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम किसमें है, हम देख रहे हैं ऑक्सीजन में। ऑक्सीजन में सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ एटम है और ये किस कंपाउंड में है, F E three O four में। तो इस कंपाउंड को हम लोग उठाते हैं और इसमें से भी सबसे पहले किसको बैलेंस करेंगे, ऑक्सीजन को, क्योंकि इसके पास एटम जो है सबसे ज़्यादा है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। अब देखिए आप यहाँ से, यहाँ पर फोर है और जबकि यहाँ पे वन है, तो हमें क्या करना होगा, सिंपली यहाँ पे फोर है तो इसमें भी हमें क्या कर देना है, फोर से मल्टीप्लाई कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे इसको करके बताते हैं। आपकी इक्वेशन थी F E plus H two O और इधर साइड क्या था, F E three O four plus आपका एच टू, ये दिया हुआ था। ठीक है, अब आपने क्या कहा कि जो सबसे ज़्यादा मैक्सिमम नंबर ऑफ आपके जो है एटम्स वो ऑक्सीजन में है। ऑक्सीजन फोर है यहाँ पर, इसका मतलब इधर भी हमें क्या करना है, इसको फोर करना है। तो नेक्स्ट लाइन पे हम करते हैं एफ ई प्लस, इसमें हम फोर लगा देते हैं। ठीक, तो ये हो जाएगा आपका, ओके, पूरा वैसे ही लिख दिया। इधर फोर ऑक्सीजन था तो इधर भी हमने क्या कर दिया, फोर कर दिया। अब हमारी जो टेबल बन के तैयार होगी वो टेबल कैसी बन के तैयार होगी, एफ ई एच ओ, आपका इधर था एल एच एस, इधर था आर एच एस। तो एल एच एस में हमने यहाँ पे क्या देखा, एल एच एस में हम देखते हैं यहाँ पर कि एफ ई वन है और इधर एफ ई क्या है, थ्री है। एच यहाँ पर फोर टू ज़ा एट। अब देखिए यहाँ पे एच कितना है, फोर टू ज़ा एट, यानी यहाँ पे क्या हो गया, एट हो गया एच, जबकि यहाँ पर एच अभी भी कितना है, टू ही है। और इधर आप देखोगे यहाँ ओ फोर है, इधर आपका ओ फोर है और इधर भी आपका ओ फोर है। अरे ये क्या हो गया, यानी कि हमारा ओ तो बैलेंस हो गया पर एच बिगड़ गया, एच आपका देख रहे हो बिगड़ गया। तो अब हम नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, हम नेक्स्ट स्टेप में हमें अब इन दोनों को बैलेंस करके चेक करना है। तो फिर से हम आते हैं कि अब हम किसे बैलेंस करते हैं, तो चलिए हम अपना हाइड्रोजन को बैलेंस करते हैं। हाइड्रोजन को कैसे बैलेंस करें, हम यहाँ पे देख रहे हैं एट है और यहाँ पे टू है, तो अगर हम इसमें फोर से मल्टीप्लाई कर दें तो ये भी एट हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। F E plus four H two O है। इधर साइड हम क्या करें, F E three O four तो ऐसे ही रखते हैं। हाइड्रोजन का ये दो हाइड्रोजन था, इसमें हम क्या कर दें, फोर से मल्टीप्लाई कर दें, जिससे कि ये भी एट हो जाए, तो फोर एच टू कर देते हैं। तो अब इस तरह से क्या हो गया, आप देखो यहाँ पे फिर से, यहाँ हमारा आयरन तो देखिए बैलेंस नहीं है, इधर वन है, इधर थ्री है, आयरन बैलेंस नहीं है। चलिए छोड़ते हैं इसको, पहले हम देखते हैं हाइड्रोजन को। हाइड्रोजन फोर टू ज़ा एट, इधर भी देखते हैं फोर टू ज़ा एट, तो हाइड्रोजन तो बैलेंस हो गया। फिर आते हैं ऑक्सीजन पे, ऑक्सीजन है आपका फोर, इधर भी ऑक्सीजन है फोर, यानी ऑक्सीजन भी आपका क्या हो गया, बैलेंस हो गया, ऑक्सीजन भी बैलेंस हो गया। अब हम चलते हैं आयरन को देखते हैं। तो फिर से एक बार टेबल बना के हम देख लेते हैं। आपको टेबल मैं इसलिए बनवा रही हूँ क्योंकि आपकी एनसीईआरटी बुक में भी टेबल बनी हुई है, तो आप एक बार टेबल से भी देख लीजिए। अगर उसके बाद आपको आ, अच्छे से आ जाता है तो फिर आप डायरेक्टली भी इसे सॉल्व कर सकते हो। तो यहाँ पर ये हो गया। जब आपने यहाँ पर <clears throat> आप देखते हैं यहाँ वन है, ये थ्री है, यहाँ पर एच कितना है, एट हो गया, इधर भी एच एट हो गया, इधर ओ फोर है, इधर भी ओ फोर है। दैट मीन्स आपकी बस प्रॉब्लम क्या कर रहा है, आपका आयरन जो है यहाँ थ्री है और यहाँ वन है, यानी अगर हम यहाँ पर बस थ्री से मल्टीप्लाई कर दें तो हमारा काम बन जाएगा। तो बस हमें क्या करना है, three F E plus four H two O implies that F E three O four plus four H two. देखिए यहाँ पे three F E three F E, H कितना है फोर टू ज़ा एट, इधर भी एच कितना है फोर टू ज़ा एट, इधर आपका ऑक्सीजन फोर है, इधर भी ऑक्सीजन फोर है। तो इस तरह से हमारी ये जो इक्वेशन है ये बैलेंस हो गई। क्लियर हो रहा है? क्लियर हो गया आपको किस तरह से बैलेंस हुई है? तो एक बार हम इसको फिर से देख लेते हैं। तो F E plus H two O दिया हुआ है, F E three O four. तो हमने सबसे पहले क्या किया, जितने भी एलिमेंट्स थे यहाँ पे एफ ई एच ओ उनको लिख लिया। एल एच एस में जितने एलिमेंट्स थे one F E two H और one O, one two one, इधर three F E four O two H, तो थ्री टू फोर। ओके, नेक्स्ट फिर हमने क्या किया, select the element which has maximum number of atom. हमने F E three O four को लिया जो कि इसमें सबसे ज्यादा मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम था, और इसमें से हमने देखा ओ के पास सबसे ज्यादा ऑफ एटम था, तो हमने इसको बैलेंस किया। तो इसको बैलेंस करने के लिए हमने देखा कि पहले हमारा एच टू ओ के पास कितना था, एच टू ओ के पास पहले हमारे केवल और केवल वन एटम थे, वन एच टू ओ था, जबकि F E three O four में ओ यहाँ पे ऑक्सीजन कितना है, वन है। इनिशियली एच टू ओ में ऑक्सीजन कितना है, वन है, जबकि F E three O four में ऑक्सीजन कितना है, फोर है। तो इसको बैलेंस करने के लिए हमने इसमें भी फोर से मल्टीप्लाई कर दिया। तो क्या हो गई हमारी इक्वेशन, अब क्या हो गई, अब ये हो गई F E plus four H two और F E three O four plus H two. Okay, then हम आते हैं आगे। अब हम देखते हैं यहाँ पर F E and H are still not balance, F E और एच अभी भी बैलेंस नहीं है, तो हमने क्या किया था यहाँ पर हाइड्रोजन देखा एट था और यहाँ पर टू ही था, तो हमने इसे फोर से मल्टीप्लाई कर दिया था, तो F E plus four H two O, F E three O four, ये भी फोर एच टू हो गया। ठीक है, यह भी हमने देखा ना इसको। फिर उसके बाद हमें एफ ई को बैलेंस करना है, तो एफ ई, अब हम एफ ई को बैलेंस करने के लिए हमने देखा इधर साइड आपका जो था वन एफ ई था, जबकि इधर थ्री था, तो हमने इसमें भी थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया और अब इस तरह से ये जो इक्वेशन है बैलेंस हो गई। तो number of elements on both side are equal, आप देख रहे हो दोनों साइड इक्वल है, तो this equation is not balance. इस मेथड को हम लोग क्या बोलते हैं, हिट एंड ट्रायल मेथड। आपसे पूछ लिएगा कि आप बैलेंस करिए इक्वेशन को हिट एंड ट्रायल मेथड से, तो इसी मेथड को हिट एंड ट्रायल मेथड भी कहते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पे ट्रायल कर करके नंबर्स को अपने से लगा लगा के हमने इसे बैलेंस किया है, तो इसे हम हिट एंड ट्रायल मेथड कहते हैं। इसे आप बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना, क्योंकि आपका बैलेंस करने के लिए एक इक्वेशन जरूर पूछी जाती है। इसमें बहुत सारी इक्वेशन है, मैं आगे आपको एक्सरसाइज भी सॉल्व करवाऊंगी और उनमें भी जो क्वेश्चन है वो भी आपको करवाऊंगी। आपको बहुत ध्यान रखना है कि इस बार आपके बोर्ड्स हैं और बोर्ड्स में आपका एनसीईआरटी बुक ही जो है उसी को प्रेफर किया जाता है, एनसीईआरटी बुक से ही क्वेश्चंस आते हैं। तो पूरी कोशिश करिएगा कि एनसीईआरटी आपकी पूरी प्रिपेयर होनी चाहिए, एनसीईआरटी से कोई भी क्वेश्चन आपसे मिस नहीं हो पाए। उसके बाद आप कोई भी साइड बुक यूज करते हो आप उसे यूज करो, बट एनसीईआरटी मस्ट है। मैंने यहाँ पे जो नोट्स भी बनवाई है आपकी, वो पूरी नोट्स आपकी एनसीईआरटी पे बेस मैंने बनाई है। एनसीईआरटी के सारे छोटे से छोटे टॉपिक्स को मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया है, आगे भी मैं इसमें इंक्लूड करूंगी। और एनसीईआरटी के जो मिड बिटवीन एक्सरसाइज के जो क्वेश्चंस होते हैं और पीछे भी एक्सरसाइज के जो क्वेश्चन होते हैं वो सब मैं आपको क्वेश्चन आंसर के साथ पूरा प्रोवाइड कराऊंगी। और साथ ही साथ मैं आपको इसका वीडियो भी, आ, इसका pdf भी इंक्लूड करूंगी और pdf भी आपको क्लासेस के बाद ही जब चैप्टर फिनिश हो जाएगा तो मैं आपको pdf भी प्रोवाइड कराऊंगी। तो आप मेरे साथ इसी तरह से बने रहिए और इस क्वेश्चंस को सॉल्व करते रहिए, नोट्स को जैसा मैं बताती जाऊं साथ ही साथ पढ़ते चलिए, आपका ये पूरा चैप्टर बहुत अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा। चलिए फिर हम आपको नेक्स्ट वीडियो में एनसीईआरटी बुक के क्वेश्चन आंसर जो है, क्योंकि इसके जस्ट बाद आपका पेज नंबर सिक्स पे एनसीईआरटी बुक के में क्वेश्चंस कुछ दिए हुए हैं, आप उसको देखिएगा, तो वो क्वेश्चंस को मैं सॉल्व कराऊंगी, देन मैं आगे कंटिन्यू करूंगी। तब तक के लिए thank you for watching this video, good bye, good luck.